दोस्तों, आज के वीडियो में हमारे द्वारा TEST 16 शुरू किया जा रहा है। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और जितना हो सके अपने दोस्तों को इस वीडियो को शेयर भी जरूर करें ताकि आपके दोस्त भी इस वीडियो का लाभ उठा सकें। तो अब मैं इस वीडियो को शुरू करता हूँ। आज का पहला प्रश्न क्वेश्चन नंबर वन, नए राज्य के गठन अथवा सीमा में परिवर्तन करने का अधिकार किसको है? दोस्तों, इस टेस्ट में आपको प्रत्येक प्रश्न पर पाँच सेकंड का समय दिया जाएगा ताकि आप समय रहते ही सभी प्रश्नों का आंसर कर सकें और वीडियो के अंत में जरूर बताएं कि आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। तो दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, संसद को यह अधिकार प्राप्त है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर दो, प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा option number A, K C Neogy ji थे प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर तीन, मौलिक कर्तव्यों को निर्धारित किया गया कौन सा संविधान संशोधन द्वारा निर्धारित किया गया, ये आपको बताना है मौलिक कर्तव्यों को। तो दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा मौलिक कर्तव्यों को निर्धारित किया गया। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर चार, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में निम्नलिखित में से कौन आवश्यक है? तो दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। कार्बन डाइऑक्साइड भी आवश्यक है, क्लोरोफिल भी आवश्यकता आवश्यक है और सूर्य का प्रकाश भी, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर फाइव, भारतीय दलहन शोध संस्थान कहाँ स्थित है? तो दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कानपुर में स्थित है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारत में सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप कहाँ स्थित है? तो दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सांची में। भारत में सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप सांची में स्थित है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सेवन, किस धर्म सुधारक की मृत्यु भारत के बाहर हुई थी? तो दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा option number B, Raja Ram Mohan Roy ji की मृत्यु भारत के बाहर हुई थी। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर एट, तितली की आंखें रात में क्यों चमकती है?
तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, टेप, टेपिटम लूसीडम के कारण। ये आपको याद रखना है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित में से किसने स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व दिल्ली में किया था? तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा option number D, Syed Haider Raza ने दिल्ली में नेतृत्व किया था स्वदेशी आंदोलन का। आपको हमें कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि स्वदेशी आंदोलन कब हुआ था, ये आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर दस, निम्न में से कौन ना तो तत्व है और ना ही यौगिक? तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वायु। वायु ना तो तत्व है और ना ही यौगिक। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर इलेवन, दक्षिण पश्चिम मानसून किस राज्य में सर्वप्रथम प्रवेश करता है? तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, केरल में। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, काव्य शैली का प्राचीनतम नमूना किसके अभिलेख में मिलता है? तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, रुद्रदमन के अभिलेख में काव्य शैली का प्राचीनतम नमूना मिलता है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर तेरह, जैविक वातावरण के दो घटक कौन-कौन हैं? तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पादप एवं जंतु जैविक वातावरण के दो घटक हैं। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर चौदह, कारखानों अथवा खानों में कोई व्यक्ति नियुक्ति नहीं किया जा सकता है जब तक उसकी आयु कम से कम कितनी होनी चाहिए, ये आपको बताना है। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चौदह वर्ष से कम जब तक होगा तब तक उसमें नियुक्ति नहीं किया जाएगा। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, अस्त होते समय सूर्य लाल किस कारण दिखाई देता है?
तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, प्रकीर्णन के कारण सूर्य अस्त होते समय लाल दिखाई देता है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सोलह, चौथी पंचवर्षीय योजना को कहा जाता है जो उनहत्तर से चौहत्तर तक चला था। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, गाडगिल योजना। चौथी पंचवर्षीय योजना को गाडगिल योजना के नाम से भी जाना जाता है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सत्रह, रेगिस्तान में पैदा होने वाले पौधे कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं ये आपको बताना है। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जीरोफाइटा के नाम से जाना जाता है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर अठारह, लॉर्ड मैकाले संबंधित है, किससे संबंधित है ये आपको बताना है, लॉर्ड मैकाले। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अंग्रेजी शिक्षा से। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, दालचीनी पेड़ के किस भाग से प्राप्त होता है? तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, छाल से। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर बीस, वह पुर्तगाली कौन था जिसने गोवा पर अधिकार किया था? तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा option number B, Alfonso de Albuquerque. अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, यदि केश नली का व्यास दुगना कर दिया जाए तो इसमें चढ़ने वाली जल सतह की ऊंचाई होगी। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आधी रह जाती है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, जापान में लोग किस लाइकेन को सब्जी के रूप में खाते हैं? तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इंडोकार्पन को जापान में लोग लाइकेन की सब्जी के रूप में खाते हैं। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, चोल राजाओं ने किस धर्म को संरक्षण प्रदान किया?
तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, शैव धर्म को चोल राजाओं ने संरक्षण प्रदान किया था। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 24, डेंड्रोलॉजी का संबंध है। तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, झाड़ियों के अध्ययन से। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 25, भारत में मसालों का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, केरल में। भारत में मसालों का सर्वाधिक उत्पादन केरल में होता है। तो दोस्तों यहीं पे हमारा यह वीडियो समाप्त होता है। उम्मीद है कि आपको ये क्वेश्चन अच्छे लगेंगे और आपने सारे प्रश्नों का आंसर भी किया होगा। आप कितने प्रश्न आंसर सही किए हैं ये आप हमें ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं। तो अब हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।